लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइटिन को प्रेस करें लेटिन को बेदिन कि लेटाल। कि थो। लेटिन, बीडिल ऐम नमाशी बाया ओम नमाश्षिवाय, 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 ओम नमा आम नमस्चिवाय quy2015 कि आमस्चिवायthinking कि आमस्चिवाय illustrated आमस्चिवाय कि आमकिवाय志 आमस्चिवाय हुँँऊब बूदे से आठ कि अहुरूर पी हमाय सो ब सकतव दो integr साथदे एक पुम्वाना हृूर आुम्ना मश्षिवाए प्स्कार प्स ह्सी टा हन बाव श्साथ अ ऑ्नांचि टा नहीं प्स्कार प्स्क्त आ प्सक्त आ प्सक्त नमस्यवाद, ओनमस्यवाद, ओनमस्यवाद. मैं ओंकार हूँ जगत के पंच भूतों का प्रेर्णा स्रोत पंच भूतों की सक्रियता का आधार और उन में समाया हुआ अरुंधती और वशिष्ट एक दूसरे के प्रति समर्पित पहाव प्रकट करते हैं उधर स्वर्व लूप में भय के वशी भूत कामदेव और रती नारत के प्रकट होते ही अद्रिश्य होने लगते हैं किन्तु नारत कामदेव के आशमकित मन को टटोलने लगते हैं और यही विशय लेकर जा पहुँचते हैं प्रमदेव के पास परंतु चर्चा करते हैं सती की तपस्या और दक्ष के हटकी समाधान न होने पर नदी तट पर शिर आराधना में रत सती के समीप पहुँचते हैं सती की मुखाकृती देख दक्ष महल पहुँच वीरणी और दक्ष से सती की मनोदशा की चर्चा कर उसका उपाय करने का आग्रह करते तत पश्चाद वीरणी द्वारा पुत्री के पक्ष का प्रजापती दक्ष कठोर शब्दों में विरोध करते हुए उसे सती को शिवा आराधना से विमुख करने का आदेश देते वीरणी कातर भाव से शिवस्पर्व करती रह जाती है आरा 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 देवादी देव सुदाशिव के चरणों में नारत का प्णाव आपकी साधरा में व्यवधान डालना मेरे लिए उचित नहीं किन्तु विशे की गंभीरता और महत्व को देखते हुए मुझे द्रिश्टता करनी ही पड़ी देवरिशी जब आप स्वयम करें कि विशे महत्व पूर्ण और गंभीर है तो आपने जो किया वो द्रिश्टता कैसे ही अपने आने का मंतव्य बताई प्रभू दक्ष मुत्री देवी सती अथ्याधिक व्याकुल और पीडित हैं मुझसे उनकी ये दशा देखी नहीं पीड़ा का कारण नार आयन नार आवे ये सर्व विधित है के आप ही नट्राज है किन्तु है महेश्वर्त नाट्य विद्या के प्रदर्शन के लिए ये समय उचित नहीं है सब कुछ जानते हुए भी आपका अनभिक्य होने का नाटक देवी सती के कश्ट में और भी विर विधिग्ण जो आ रहा है उसे विफल कैसे किया जाए उसका उपाय क्या है कि किसी भी प्रकार की दूइधा की स्तिथी में नंदावरत इक कन्याओं की कामना पूर्ती का सर्वत्तम उपाय है कि देवरिशी अब यह मां तुछ बैठेगा कि नंदावरत क्या है देविश्वा अश्चर है स्रिष्टी का भार स्वयम पर लिए हुए भी आप विनोध्पुर्ण वार्तालाब कैसे कर लेते हैं नारायर नारायर कि देविश्टी की आराधना का परिणाम क्या निकलेगा यह जानना मेरे लिए तो असंभव है किन्तु है महेश्वार आपकी लिला आप ही जाने कि अधा भक्ति प्रेम पूजन में नजाने कहां और क्या कमे रह गये जो मेरे आराध्य तक मेरा स्वर नहीं पहुच रहा है वह इस पीड़ा को नहीं समझ पा रहा है जो अपने आराध्य से अलग होते हुए होती है सत्य धैरे रखो सत्य तुम्हारी प्रेम में तपस्या निवर्थत नहीं जाएगी तुम्हारी स्वामी आएंगे अवश्य आएगे इस सत्य कहती है पुत्री तुम्हारी मन का मेश्वर अवश्य आएंगे किन्तु तभी जिस पल विधाता ने उनका अनम श्रित किया होगा तो फिर मिलन की उस पल की प्रतिक्षा में मैं तक तक यहां बैठी रहोंगी जब तक मेरे स्वामी आकर मुझे सुईकार न कर ले पुत्री यह बालोची थाट तुम्हें शोभा नहीं देती चलो घर चलें माति आप तो स्वाम्स्त्री है किसी की पत्नी भी है आप भी मेरी विराज्यनित द्याकुलता को नहीं समझ पा रही समझती हूं पुत्री किन्तु तेरे पिता का क्रोध मुझे भैभीत कर रहा है पुत्री है यह हर पचुत्री हर चाना नहीं माते नारायन नारायन प्रणाण देवियों मंगल हो मंगल हो देवियों मंगल हो देविस्वति आपके लिए देवाथी देव भोले नाच शिवशंकर का एक संदेश है जो बाधाएं आ रही है उनके लिए नंदावरत करना आपके लिए उत्तम रहेगा नंदावरत पती पाने की दिशा में नंदावरत एक सिध्धु पाय है यही महेश्वर का कथर्ण कि देवियों चाहे तो आभी इसका प्रयोग कर सकती है नाराया नाराया इस व्रत को करने का विद्धी विद्धान क्या है हाँ आप यहीं लोगों को कि ठोली सकते हैं और मेरी यहाँ प्राण जा रहे हैं माते कि आप घर्टी लिए प्रस्थान करें और यह नटकर्ट भेरों को भी अपने संग ले जाने हैं तो हमें भी तो व्रत की विद्धी सीखनी है ना माते है जैसे तुभारे इच्छा पुत्री है कल्यान हुँ शेक्र बताए देवरिशी व्रत की विधिया बताऊंगा परन्तु आप सब को मेरी एक पार उमाननी होगी वो क्या देवरिशी सब से पहले देवी सतीन अन्य वरत करेंगे और इनका वरत पूरूर्ण होने तक आप सब इनकी हिदय पुर्वक साहता करेंगे और वरत की विधिका इने स्मरन कराती रही है क्योंति ये वरत एक भर्ष में पूरुण होगा और एक वर्ष तक तिथियों की अनुक्रम से दिवित शामक्रियों से आपको बगवान महेश्वर का पूजन एमाम स्मरन करना होगा जागरण के साथ साथ उपुवाज भी करना होगा अन्य विधिया आपकी बेहनों को मैं अवगत करवा दूंगा यह आपको स्मरण कराती रहे हैं उसके लिए मैं सदा अभारी रहोंगे देवेशी तुलेखा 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 जी महाराज तुम्हारी स्वामनी कहां गई है वो नदीशनान को गई है महाराज नदीशनान वो भी इसकुबेला में नहीं नहीं क्तार्चितत्यवीराजकॉमारी सती के साथ है वो तो वहार नित्ने जादी ही ही है न स्वमीनी आगे महाराज कि है है पंव्यल अधिक तुम जा सकती हो कि महाराणी और दुक कहां है ह। वह वह अपनी बहनों के साथ ब्र Caribbean और उस सती और उसकी बेहने परंतो महारानी मेरी अन्यय पुत्रियां और дуже आ गई हो को सती को अकेली कहा छोड़ाई मैं जानता हूं महारानी कि सती वहां क्या कर रही उगी कि वह वहां शिव नाम के खिलोने बनाकर उनकी साथ खेल रही होगी स्वामी एसी बाते मुख पर ना लाईए शिव के प्रती सती की भावना को खेल न कहिए महारानी यह माना की सती की आयो अभी उचित अनुचित का भेद करना नहीं जानती परंतु तुम उसे प्रहसान दे रही हो तुम उसे जान बुझकर ऐसी दिशा की और जाने की अनुमती दे रही हो जहां दुख ही दुख है काटे ही काटे है स्वाम यदि आप उसके पिता हैं तो मैं उसकी माता हूं मैंनी नौ महीनी उसे गर्ण में रखा है पालन पोशिद करके बढ़ा किया है क्या मैं अपनी पुत्री को सुखी देखना नहीं जाती महारानी यदि ऐसा होता तो तुम सुख्ण में भी अपनी पुत्री के लिए ऐसे पती के विश्य में ना सोचती जो ग्रस ध्रम का बालन करना यह नहीं जानता जो परवश शंग्लाओं पर बैठा बभूती रमाय बागंब लपेटे अपने भेंकर गणों के साथ योगियो जीवन व्यतित कर रहा होगी है ठीक है महारानी ठीक है मैं अभी इसी समय सती को बलपुर्वक यहां ले आता हूं नहीं स्वामी नहीं मैं आपसे हाथ जोड़कर विंती करती हूं विधाता के लेखे को चिनौती मत दीची सती के साधना भांग करके पाप के भागी मत बनिये आपका यह एक महत्र पाप आपकी जीवन भर के पुन्यों का फल आपसे चीन लेगा हाँ चिंता छोड़िये स्वामी और परिस्तिथियों के नौका को समय की धारा में छोड़कर विश्चिंध हो जाएए और सती को उसके आराधना करने दीचे स्वामी सती को उसके आराधना करने दीचे हाँ पड़ियो अन्यों करने देश्गायत करने दीचे वार्ण में पमे प्रत्र आपकी एक की आराधना करने दीवा और पर आरम ओर आपकी आराधना करने दीचे नंदा अग्रत जो रखा है तूने नंदा अग्रत जो रखा है तूने उसकी महिमा सुन्तु सती इस व्रत के फल में पाएगी तू अपने सपनों का पती नंदा अग्रत जो रखा है तूना अग्रत जो रखा है ये व्रत ऐसा है जो करते फूरी हर अभिनाशा इसमें मौन ही बन जाता है अपने आप में भाशा निश्चे ही व्रत ऐसा है जो करते फूरी हर अभिनाशा इसमें मौन ही बन जाता है अपने आप में भाशा निश्चे ही वो के देंगी तेरी इस जीवन को गती तेरी इस जीवन को गती सुनरी सती, सुनरी सती ओम नमसी बाइ, ओम नमसी बाइ, ओम नमसी बाइ करते तुनरी वोत प्योड़ने अपना वीयरा करते तुनरी सती करते है मौन मौन जा बाइ जाल सब्सक्राइब खिर्ष नच्म आप जार प्राप जात शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी को करना उनका पूज़ रुत्रदेव को फल फूलों का करना सतीजु अर्पड आ, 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 आ शुख्ल पक्ष की चतुर दशी को करना उनका भूजन रुद्र देव को भल पूलो का करना सती दुवर्पर नटेश्वर को पाजाएगी बनेगी तू सौ भागवती सुनरी सती, सुनरी सती ओ नमस्षिवार ओ नमस्षिवार ओ नमस्षिवार ओ नमस्षिवार ओ नमस्षिवार नंदा व्रत जो रखा है तूने उसकी महिमा सुन्कु सती इस व्रत के भल में पाएगी तू अपने सपनों कमती नमस्षिवार ओ नमस्षिवार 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 सुटी लगी आप स्वामी स्वामी मैं आपके तर्षिन पाके भर्यों की तर्षिन पाट था स्वामी समर्पन और निष्ठा भाव से कीगए तुमारे व्रत से हम परसंद कुए कहो दर्षिन दनी किस प्रयोजन से तुमने इस कट़ोर व्रत का पालन किया कहो अपनी मनो कामना तुम अभिष्ट वर की अपिकारनी हो मुझे अभिष्ट वर प्राव होगा न भगवान अवश्य होगा कहो दर्ष्पुत्री क्या इच्छा है इस सर्वग्या सर्वव्यापी कामतर्या में मेरे मन सत्याम से छिपानी है मेरे पालेगाल से पधिन में आप यही कामना की है इसके अतिरिक और कुछ भी इचित नहीं है भगवर तथास्तु, सती, तुम्हारा और हमारा अभिष्ट भिन नहीं है तुम्हारा अर्धानी रूप की जगत के लिए कल्यानकारी होगा मैं धन्य होगे रभू, मैं धन्य होगे मेरे आप रिष्ट और अपने वर्दान की पूर्थी के लिए रभू, आप शीख रही मेरे पिता श्री से इस संबन के निश्चित कर विवाकाय चन करें ऐसा ही होगा प्रीय रभू मैं ओंकार हूँ अंतरिक्ष में व्याप्त द्यव्य तरंगों की भाति सर्वता निर्विकार हूँ दिव्य तरंगों के इस पर्ष मात्र से मैं ब्रह्मान की गत्विदियों का ज्यान रखने में समर्थ हूँ सती की साधना को सफल बनाने के प्रयोजन से जब नारद शिवशंकर के पास आये तो उनसे नंदावरत का उपाय लेकर सती का मार्ग दर्शन किया व्याकुल सती को नंदावरत का मार्ग नारत ने तर्शाया अवश्य किन्तु पिता दक्ष का क्रोध और शिव के प्रति उनका विरोध बाधक से तो अपनी चेतना में लौटाओ पितास्री में तक मुर्ण रूप से चेतन हूँ मेरी साभना की सपल दाने तो मंझे और चेतन कर दिया है तो मुझे और चेतन कर दिया है पितास्री कि यह प्रतिव बंद करो अब तो आला आप आराम हुआ है पिता श्री आ है दिब्ले सुष और नदिर जिनकार से पूरल आलाब बावज्वां शेख ने मुझे अरधां गिरिस्वी कार करने का बर्धान दिया है पिता श्री मुझे बर्दान दिया है तुझे बर्दान दिया है तुझे अर्धांग ने बनाने का क्या उस अस लिप्ट देव को हम अपने जावासा बनाएंगे कदापी नहीं सती हम यह बर्दान हलित में होने देंगे नहीं होने देंगे तुम्हारे खिले खिले मुष्ट की एक एक रेखा योद्धोश कर रही है कि तुम्हें तुम्हारा मन्मीत मिल गया है चल्वी बताऊना सची नंदर व्रद को प्रेयों के शुकल हुआ शीक को बताऊना सची फिर हम भी अपने मन चाहे पती को पाने का प्रयाद आरम करें पारंटरे है पारंटर सथी फिताश्य इस विवा के व्रुद्ध है कहीं ऐसा नहों शिव जी का वचन मिध्य नहीं होता बहन जब संपून ब्रह्मान उन्हें सत्यम शिवम सुम्बरम के रूप मानता है तब उनकी मुख से निकले वचन असत्य हो ही नहीं सकते सत्य और सुन्दर सुरूप खोले नाज श्री शिव शंकर के चर्णों में ब्रह्मा का प्रणाव कैलाश में आपका स्वागत है ब्रह्मा जी आपके लिए एक सुप समाचार है दक्ष पुति और आपकी पौत्री की तपस्या से प्रसंद होकर मैंने उसे अपनी पत्नी बनाने का वचन दे दिया है अपने और मेरे बीच इस नवीन संबन्द के चुड़ने की सूचना देकर आपने मेरा मन प्रसंद कर दिया प्रफू मैं आपका आतिया भाल है इतना अ आपके कहने का तातपर ही क्या है सदाशे आपके पुत्र दक्ष प्रजापती का मन मुझसे विमुक्त इस विवा के लिए उनसे स्वीफिती लेना अब आपका ही उत्तरदायत को है आपने चिंत रहे शिवशन के दिया पैसा ही होगा जैसे आपकी इच्छा है आपने मेरी पुत्री को अपनी जीवन संदी के रूप में स्विकार करके मुझे और सती दोनों को कृतार्द किया है कि मैं पुत्र दक्सित स्वयमन रोग करेंगा और मुझे पूर्ण विश्वास है कि वो इस अन्रोध को आज्या मानकर इस विवा के लिए अपनी स्विकार्दी देदेंगी नहीं कभी नहीं कि मैं अपनी पुत्री का विवा उस बैरागी औगर्ण शिर से कभी नहीं करूगा तमस्त ब्रह्मांड की कोई भी शक्ति मुझे ये कारे करने के लिए बातें नहीं कर सकती है कदा भी बातें नहीं कर सकती है कदा भी नहीं पुत्रदाक्ष पिताश्री नाएं पिताश्री आयूश्मान भुट्र। समस्त ब्रहमांड की शक्तियां ये शक्ति को अपना आराधि समझती हो उन भूले नात की आग्या का पालन तो तुम्हा नहीं हो कद आ देज विवा को तुम रोक नहीं सकते हैं पिता श्री शीव प्रेम के दंश ने सती को तो बुद्धि भ्रश्ट कर ही दिया है तरन्त उसकी मां अर्थार्त आपकी पुत्र वदू वीरनी की भी मती हर दिया है पिता श्री अब आप ही समझाए इन माता पुत्री को समझाने तो हम तुम्हें आये हैं पुत्र इस विवा में बादक पदपनो इसे हमारी भी आक्या सब्च यह आप कह रहे हैं पिता श्री यह जानते हुए कि राजप्र में जन्मी पली बढ़ी आपकी पौत्री को इस मुझत है दक्ष तुम तुम से अच्छा मात एक राजा संसार के समस्त राजगरानों की वैबाव संपदा को यदि तुम्हें पलड़े में डाल दोगे तब भी भगवान शिव के वैबाव और उनकी करीमा का पलड़ा उससे कहीं अधिक भादी परमपितर यदि आपका कहा लिया जाएं तो बीवेदी के अनुसार मुझे सती के अन्ने बहनों का विवा पहले करना होगा कुछ उसका विवा तो तभी हो सकते जब मैं तुम्हारा विवयन को पर दू शती आदिसक्ती का वटाइं और शेव सती का विवाद निधाता का अड़न निधान्य तुम्हारी इच्छा हो जन्द हो तुम इसे रोप नहीं पाँ मेरा कहमानों और सहाशिस विवाद के लिए स्विकृति देदू स्विकृति देदू पुप्त बस्त तक्ष स्विकृति देदू स्विकृति देदू पुप्त जैसी आपकी आज्या पितश्री सदा सुखिर हो पुप्त और सरप्रथम ये शुप समाचार हमारी पुप्त वधू और पत्रियों तक पहुचा दो जिससे उनका शांत्र देगो शांती मिले शांती और धैरी हिनारी के अभूशन है इस तरह विचलित मत हो सती सब ठीक हो जाएगा नहीं मत है मेरा मन आत्यंत व्यातित है मेरी व्यागरता चिंता बनकर मेरे मन को खाय जा रही है अरे सती यूँ मूलट काय क्यों खड़ी हो नाचो गाओ मोद बनाओ पिताशी ने तुम्हारी मन की इच्छा को स्विक्रिती देदी है और भगवान शंकत्त में तुम्हारे विवार की मात्र मेरी तपस्या का भी फ़ल है यदि अपने तश्रीक हो अपने तर्क उसे निरस्म कर दी तो ये खड़ाने में नजाने कितने योग पीचा दे और अपकी पुत्री बोलनाथ को पाने के लिए सदा सदा के लिए असमर्द हो जाती है मात्री अपने दोगे में नजाने ये अपने ये विए महादेव क्या हुआ ये कौर बन पर शौटशी किशोरियों जैसी लाली मा कहा से आ गई महिश्वर कहीं आपने अपने अंतरमन में देवी सती को तो नहीं चुपा रखा ना रायन देवादी देव महादेव के चर्णू में रहाँ शूशंगू उस दिन आपने पुट्र में शुप समाचार दिया था आज मैं आपको ऊक्यार दी रहा है मेरे पुत्रिक्ष देवी सती की, रक्वाम शिव शक्कर की, देवी सती की पुत्रना, आप में उत्ते दैथ तुमें सुन्दा, ते सभी डेवताओं को शिव सती विवाने मत रहने का आधन्दन दिरूँ अवश्य, अवश्य परंपिता, अवश्य, मैं ये मंगल कार्य, शीगरहिन पुर्ण करूंगा नाराय, नाराय नारा, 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 ओम नमो भगवदेवा सुदेवाय, हे जगदीश्वर, हे भक्त वच्सल, इस अकिंचन नारत का प्रणाम स्रिकार हो, तुम्हारा मंगल हो नारत, कहो, कैसे आना हो, परमपिता प्रमाजी के आदेशा नुसार, मैं आपको शिव सती विवहा के ल धन्य हो गए हम, यह सुनकर अतिया आनंद हुआ, प्रभू, सर्वत्र आनंद और हर्ष उल्लास का वातावन चाया हुआ है, परन्तु आशंका ये भी है, कि विवहा उप्रान, ससुर जामाता, अर्था राजा दक्ष और देवादी देव शिवशंकर के संबंधु में, सु कि विया पदात, कोई भी हो, बड़ी कटनाई से अपना सोभाव छोड़ता है, अब विधाता की विधान गर्भू में क्या चिपा है, या तो समय आने पर ही ग्यात होगा, हे सरवग्य, हे अंतर यामी, सब कुछ जानते हुए भी, आप अनभिग्य बन रहे, यदी मैं आप आप से पूछू, इस शेष शयया पर देवी महालक्ष्मी कब विराजेंगी, तो क्या तब भी आप यही कहेंगे, विधाता जाने, नारद, सत्त तो यह है कि घटना करम में कुछ नवीन मोडाने वाले हैं, उनके बाद ही देवी लक्ष्मी का आजमन संभाव है, इस समय का घटना करम यह कहता है कि हम शिवसति, पुरुशार प्रकृति के अध्भूत मिलन का आनन्द मनाएं, नारायन, नारायन धर्पी छूम रही है घर्पी छूम रही है गगंदी करने लगा है नरतन धर्पी छूम रही है गगंदी करने लगा है नरतन दक्ष पिता की लाड़ने कर्या आज बनी है ये दुल्हन आज बनी है ये दुल्हन आज बनी है ये दुल्हन अज़ बनी है कच्रा लेहकी गज्यामे के चमक रही है बिन्दिया देखते जिसको रुखन लगी है बेहते समय की नदिया बेहते समय की नदिया शिम्षं करके नेर बनेंगे इसके रूप का दर्पन इसके रूप का दर्पन इसके रूप का दर्पन धर्ती जू रही है घगर्ती करनी का है ने भूला राचित कुमारे धुल्धा लेने चला है ये दुल्हन लेने चला है ये दुल्हन तवसर काल में आज बढ़ाए धोल नकाडए बातर रहर हके छेड शहनाई ये पुर्वाई चल्चल ये पुर्वाई चल्चल काल चक्र ने शंख बजाला चहक रहा है ये हर शन चहक रहा है ये अर्चन चहक रहा है ये अर्चन ओ धर्ती शुम रदी है बगर्दी करने ददा है नैसन भोला राचित कुमारे धुल्हा लेने चला है ये दुल्हन आज बनी है ये दुल्हन लेने चला है ये दुल्हन मैं अपनी पुत्री को वदू वेश में देखकर आ रही हूं कितनी सुन्दर लग रही है वो उसके मुक्की शोभा तो देखते ही बनती है ये प्रभू मेरी पुत्री का मंगल करना उसे परम्सुक और सभागी देना ये क्या आपकी पुत्री का विवाँ है और आप प्रसन्ने नहीं नहीं कद आपी नहीं क्योंकि जो कुछ हो रहा है वो तुम्हारी और पिताश्री के इच्छा से हो रहा है और मैं जानता हूं कि सती के मुख पर आज जो आभा है वो कल धुमिल पड़ी जाने वाली है हमारी पुत्री को इस विवा से केवल दुख और निराशा ही मिलने वाली है ऐसे ऐसे अशुम वचन न बोलिये स्वामी रभू से प्रात्ना कीजिए हमारी पुत्री सदा सुखी और सभाक्य्ती रहें उसका जीवन मंगल मैं हो ओम नमस्यवार ॓म नमस्यवार do ओम नमस्यवार ओम नमस्यवा लो नमाशिवाई लो नमाशिवाई